हेलो दोस्तों दोस्तों क्या आप जानते हैं कि पारले जी बिस्किट पूरी दुनिया में लोकप्रिय और सबसे ज्यादा बिकने वाला बिस्किट है। पारले जी के सक्सेस का अंदाजा यहां से लगा सकते हैं कि हर महीने 100 करोड़ पैकेट से ज्यादा बिस्कुट की प्रोडक्शन होती है और ये बहुत ही आश्चर्यजनक बात है। पारले जी कंपनी की इंडिया में 150 से भी ज्यादा फैक्ट्रियां अवेलेबल है। वे 21 से अधिक देशों में बिस्कुट भी एक्सपोर्ट करते हैं। जिसने पारले जी कंपनी शुरू की थी और जो उनके ओनर है उनका नाम मोहनलाल दयाल चौहान है। मोहनलाल दयाल चौहान पहले मुंबई में रेशम का बिजनेस किया करते थे। जब वो 18 वर्ष के थे तब से उन्होंने अपना रेशम का बिजनेस शुरू करके अपने कैरियर की शुरुआत की थी और आगे उन्होंने कई दूसरे बिजनेसेस में बड़े-बड़े चेंजेस किए। मोहनलाल दयाल को स्वदेशी आंदोलन बहुत ही पसंद आया था। यह स्वदेशी आंदोलन हमारे अपने देश का समर्थन करने के बारे में था। स्वदेशी आंदोलन का मतलब यह था कि ब्रिटेन में बनी हुई चीजों को बहिष्कार करना था और भारत में बनी हुई चीजों को ज्यादा से ज्यादा उपयोग करना था और ये करने से ब्रिटेन को आर्थिक तौर पर नुकसान होता था और इसके साथ-साथ आंदोलन से भारत में लोगों के लिए ज्यादा से ज्यादा नौकरियां पैदा करनी थी। मोहनलाल दयाल चौहान इस आंदोलन से प्रभावित होकर अपनी स्वदेशी कैंडी बनाने का विचार किया, क्योंकि उस टाइम पर कैंडी बनाने वाली कोई भी भारतीय कंपनी नहीं थी। सभी कैंडी कंपनियां दूसरे देशों की ही थी और उस समय कैंडी खाना सबके बस की बात नहीं थी, क्योंकि उस टाइम पर यह बहुत ही महंगी हुआ करती थी। इसके लिए साल 1928 में मोहनलाल दयाल चौहान ने हाउस ऑफ पार्ले नाम से एक कंपनी की शुरुआत की, क्योंकि वह कैंडीज का बिजनेस करना चाहते थे और भारत में ये कैंडीज कोई भी बनाना नहीं जानता था, इसलिए उन्होंने अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने का फैसला किया। साल 1928 में कॉन्फेक्शनरी प्रोडक्ट बनाना सीखने के लिए वो जर्मनी गए। एक साल बाद जब वो भारत वापस आए तो इन कॉन्फेक्शनरी प्रोडक्ट को बनाने के लिए जरूरी मशीनरी भी खरीद लाए। इन मशीनों को उस टाइम पर भारत लाने के लिए बहुत पैसा खर्च हुआ था। उस टाइम पर लगभग साठ हजार रुपये इन्वेस्ट हुए थे। इस कॉन्फेक्शनरी प्रोडक्ट बनाने की पहली मशीन साल 1929 में मुंबई के पास विले पार्ले नाम की जगह पर लगाई गई थी। वैसे तो चौहान जी का परिवार बहुत बड़ा था, इसीलिए उन्होंने अपने परिवार के 12 सदस्यों से इस काम में मदद ली और ये 12 लोग मैन्युफैक्चरिंग में और प्रोडक्ट पैकिंग करने तक सबके सब सभी अलग-अलग काम अकेले ही किया करते थे। साल 1929 में इस पार्ले कंपनी ने कॉन्फेक्शनरी प्रोडक्ट बनाना शुरू कर दिया। उन्होंने सबसे पहले टॉफी बनाने से शुरुआत की।
इस टॉफी को बनाने के लिए जिन चीजों का उपयोग करते थे वे ज्यादातर ग्लूकोज, चीनी और दूध ही थे। पार्ले कंपनी ने सबसे पहली चीज ऑरेंज बाइट नाम की प्रोडक्ट बनाई और इसको सेल करना स्टार्ट किया। इस ऑरेंज बाइट ने मार्केट में बहुत ही तेजी से अपनी एक अलग जगह बनाई, क्योंकि ये प्रोडक्ट पहला भारतीय कॉन्फेक्शनरी प्रोडक्ट था और साथ ही में ये देसी स्वाद में बनाया गया था। और देखते ही देखते इस ऑरेंज बाइट ने बहुत ही नाम कमाया और लोगों को ये प्रोडक्ट बहुत ही पसंद आने लगी। ऑरेंज बाइट के बाद कंपनी ने मिठाई और पेपरमिंट जैसी चीजें भी बनाना शुरू कर दिया। ऐसा उन्होंने लगभग 10 वर्षों तक बिना रुके किया और इसी दौरान बिस्कुट का प्रीमियम प्रोडक्ट माना जाता था और इन्हें केवल ब्रिटिश लोग या फिर देश के अमीर लोग ही खा पाते थे, क्योंकि ज्यादातर बिस्कुट दूसरे देशों से लाए जाते थे। इस चीज को ध्यान में रखकर साल 1938 में पार्ले कंपनी ने पार्ले ग्लूको नाम से बिस्किट बनाना शुरू किया और ये बिस्किट बहुत ही सस्ता था और ये उस टाइम पर सभी दुकानों पर बहुत ही आसानी से मिल जाता था और ये ग्लूको बिस्किट को खाकर लोग गर्व महसूस करते थे, क्योंकि ये प्रोडक्ट हमारे देश में ही बना था। लोग मानते थे कि ये देसी प्रोडक्ट है और अब उन्हें विदेशी बिस्किट पर निर्भर रहने की जरूरत नहीं थी। देश में लोगों को ये एहसास इतना पसंद आया कि देखते ही देखते भारत में ये घर घर में लोकप्रिय हो गया। धीरे धीरे पार्ले कंपनी एक बिस्कुट बनाने वाली कंपनी ही नहीं बल्कि भारत की एक निशानी बन गई। लेकिन साल 1947 में जब भारत देश आजाद हुआ तो उसका बंटवारा भी हुआ और पार्ले को अपना ग्लूको बिस्कुट का प्रोडक्शन बंद करना पड़ा, क्योंकि उसका रीजन ये था कि बंटवारे के समय ग्लूको बिस्कुट बनाने के लिए पर्याप्त गेहूं नहीं थे। उस टाइम पर गेहूं की कमी पड़ गई थी, इसीलिए पार्ले ने इस कमी को दूर करने के लिए इसकी जगह पर बरली जौ से बिस्कुट बनाना शुरू कर दिया। फिर साल 1980 तक आते आते ग्लूको के नाम से बहुत सारी कंपनीज ने अपने बिस्कुट बेचने लगी थी। इस टाइम पर ब्रिटानिया कंपनी भी मार्केट में आई और इसने पार्ले के ग्लूको की तरह ही ग्लूकोज डी बिस्कुट मार्केट में बेचना शुरू कर दिया और इससे कस्टमर भ्रमित होने लगे थे। और इस रीजन के चलते साल 1982 में पार्ले ने ग्लूको बिस्किट का नाम बदल दिया और उसका नाम पारले जी रख लिया। पारले जी में जी का मतलब ग्लूको था, लेकिन फिर इसे आगे चलकर जीनियस में बदल दिया गया। 1980 के दशक में अन्य कंपनियों ने भी ग्लूको के समान बिस्कुट बनाकर बेचना शुरू कर दिया था और इस वजह से भ्रम पैदा होने लग गया और पार्ले बिस्किट के लिए अपने बिस्कुट बेचना बहुत ही कठिन हो गया। कंपनी ने इससे निपटने के लिए अपने बिस्कुट को पैक करने का एक नया तरीका निकाला। उन्होंने अपनी पुरानी पैकेजिंग की जगह पर पीले वैक्स पेपर का उपयोग करना शुरू कर दिया। जब बिस्कुट पहली बार मार्केट में बेचे गए तो पैकेज पर एक गाय और गायों की देखभाल करने वाले एक व्यक्ति की तस्वीर थी।
लेकिन बाद में उन्होंने इसे बदलकर एक प्यारी सी छोटी बच्ची की तस्वीर लगा दी, जो तस्वीर इस कंपनी का एक सिंबल बन गई और आज वो पार्ले की एक अलग पहचान बन गई। दोस्तों, पार्ले कंपनी ने देश में एक अलग पहचान बनाई है, जो आज एक सक्सेसफुल कंपनी है।